एक संदेश देने की कोशिश की mallikarjun kharge ने कि बंटवारा न हो एससी, एसटी और अल्पसंख्यक वोटों में, तो क्या इशारा mayawati की तरफ था? और अगर इशारा mayawati की तरफ था, जिनके बगैर ये गठबंधन कहीं कमजोर दिखता है अगर एससी, एसटी और अल्पसंख्यक टारगेट को देखते हैं, तो फिर आप आश्वासन दे चुके हैं akhilesh yadav को कि बातचीत कोई चल नहीं रही है mayawati से।
देखिए, मुझे लगता है कि जो भी पार्टी, जो भी घटक दल, दल पूरे देश के अंदर bjp की नीतियों से सहमत नहीं है, जो bjp की नीतियों से असहमत है और bjp को हराना चाहता है, उसको INDIA गठबंधन में आना चाहिए। जहां तक बात एससी एसटी वोट की है कि वे बंटवारा नहीं होना चाहिए, स्वाभाविक है कि जो भी दबा कुचला वर्ग है इस देश का, वो सबसे ज्यादा पीड़ित रहा है। अब mayawati जी को तय करना है, mayawati जी की पार्टी को तय करना है कि वो वास्तव में INDIA में आकर और मोदी जी की जिस तरह की नीतियां हैं, इस सरकार ने जिस तरह से अर्थव्यवस्था, सामाजिक नीति और विदेश नीति का भट्टा बैठाया है, क्या वो मोदी जी के साथ रहना चाहती हैं या मोदी जी के विपक्ष में आकर कोई कदम बढ़ाना चाहती हैं। हमने तो पहले भी कहा, nitish kumar जी ने भी, तमाम घटक दलों के साथियों ने भी कहा कि भाई जो भी मोदी जी को हराना चाहे वो सामने आए। और अखिलेश जी या किसी ने भी कहीं पर कोई मेरी नॉलेज में नहीं है कि कोई शर्त रखी है कि फला आएगा फला नहीं आएगा, या हमने किसी को कमिटमेंट किया है या किसने किसी को कमिटमेंट किया है।
हाँ।
आज का समय ये नहीं है।
अच्छा Alok जी, अगर बीएसपी INDIA गठबंधन में शामिल होती है तो एससी एसटी की ये जो लड़ाई है और अल्पसंख्यकों की लड़ाई है मजबूत होगी?
आज का समय गरिमा जी सीधा सीधा है जी। देखिए, कहीं ना कहीं एक वर्ग उनके साथ है और स्वाभाविक है। और यूपी में एक और पिलर वहां पर चंद्रशेखर के नाम से भी खड़ा है। अब हम उनको नकारें कि भाई वो लोग उस तरह के वोट नहीं ले रहे हैं तो बिल्कुल गलत होगा। राजस्थान में भी वोट लिए हैं चंद्रशेखर की पार्टी ने, mayawati जी की भी पार्टी ने वोट लिए हैं, मध्य प्रदेश में भी पूरी तरह से, यहाँ पर राजस्थान में भी, छत्तीसगढ़ में भी, तो तमाम परमुटेशन कॉम्बिनेशन हैं और इनको नकारा नहीं जा सकता है।
तो फिर mayawati के नाम पर वो जो पेंच फंसा है कि समाजवादी पार्टी, रामगोपाल यादव इतने सशंकित हो गए, इतने आशंकित हो गए कि बातचीत तो नहीं चल रही है, आशंका ही थी वो, तो एक जाएगा एक आएगा तो दूसरा जाएगा, ऐसी सिचुएशन बनेगी क्या?
नहीं, मुझे नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, यहाँ पर ऐसा नहीं है, दोनों अलग-अलग दल हैं, पहले भी इकट्ठे लड़े हैं और आधिकारिक तौर पर अभी तक किसी भी तरह से, चाहे रामगोपाल साहब हों चाहे अखिलेश साहब हों, कोई भी हों, किसी ने भी कोई ऐसा बयान नहीं दिया है, मेरी नॉलेज में नहीं आई है। क्यूरियोसिटी ज़रूर है, जिज्ञासा ज़रूर सबको रहती है, मायावती शामिल होंगी नहीं होंगी, कोई दूसरे दल हैं उनके बारे में भी चर्चाएं हैं, वो शामिल होंगे कि नहीं होंगे, क्योंकि वो ना एनडीए में हैं, bjp के साथ हैं और अलग हैं वो। जैसे नवीन पटनायक जी हैं, उन्होंने क्लियर किया है भाई हम किसी भी दल में नहीं जाएंगे। मायावती जी भी अगर इस तरह की कोई बात रखती हैं, क्लियर करती हैं कि हम ना इधर हैं ना उधर हैं, मायावती जी भी अकेला जाने की प्रयास करेंगी, तो मुझे लगता है फिर सबकी शंकाएं और सभी प्रश्न चिन्हों पर कहीं ना कहीं विराम लगेगा। लेकिन अभी तक जो मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं मायावती जी जिस रूप में है bjp के नजदीक ज्यादा नजर आ रही हैं वो।
लेकिन Alok जी, सबसे बड़ी पार्टी है आप और गठबंधन में भी सेंटर स्टेज पर है। मुझे याद है कि 2004 में जब यूपीए बन रहा था, रिजल्ट आ चुके थे इलेक्शन के, तो सोनिया गांधी जी जो अप्रोच कर रही थी उन सारे, उन सारी पार्टीज के बड़े नेताओं को जो गठबंधन में शामिल हो सकते थे, यूपीए का हिस्सा हो सकते थे, तो क्या कांग्रेस पहल करेगी कि भाई बीएसपी आ जाए, मायावती चली आए गठबंधन में? उसके बगैर एससी एसटी अल्पसंख्यकों वोट का बंटवारा रोकना तो मुश्किल है।
देखिए चार, देखिए चार का आपने बताया, नौ का मैं बता देता हूं। नौ में दोनों ही सपा भी बसपा भी हमारे साथ यूपीए में नहीं थी और जैसे ही रिजल्ट आए दोनों ने आउटसाइड सपोर्ट दिया। ठीक है, उनकी अपनी क्षेत्र की राजनीति है, उत्तर प्रदेश की राजनीति है, अगर आउटसाइड सपोर्ट दिया तो उस समय पर उत्तर प्रदेश के भलाई के लिए अगर केंद्र सरकार से कोई चीज़ मदद मिल सकती है तो स्वाभाविक है दोनों ने आउटसाइड सपोर्ट हमें दिया, मंत्रिमंडल में शामिल नहीं थे। जहां तक बात मायावती जी की है तो मायावती जी हों, मायावती जी तो bjp के साथ भी गई हैं। आज तमाम ऐसे घटक दल हैं जिन्होंने bjp के साथ भी छोड़ा है, तमाम ऐसे घटक दल हैं जिन्होंने सत्रह और उन्नीस में मिलकर चुनाव लड़ा है, हमने सपा के साथ मिलकर चुनाव लड़ा है और बसपा, सपा और हमने भी मिलकर चुनाव लड़ा है। तो मुझे लगता है कि राजनीति में सभी संभावनाएं खुली रहती हैं और अभी भी खुली हुई हैं।
हम्म, नहीं, मेरा सवाल लेकिन अलग था Alok sharma। मैं ये कह रही थी कांग्रेस पहल करेगी, इनिशिएट करेगी बातचीत की?
देखिए, कांग्रेस पार्टी या INDIA गठबंधन में तमाम सीनियर लीडर्स ने अपनी तरफ से पहल की है। nitish kumar जी ने भी कहा है कि जो जो पार्टियां bjp की नीतियों से सहमत नहीं हैं और थोड़ी सी हिम्मत रखती हैं, जेल जाने से नहीं डरती हैं, क्योंकि जिस तरह से ईडी सीबीआई का तमाम चक्कर चल रहे हैं वो पूरा देश देख रहा है, वो गठबंधन में आए। पहल करना मैं समझता हूं कि इससे ज़्यादा पहल नहीं हो सकती है। आज देश के लिए जो चीज़ चाहिए, देश के लिए चाहिए कि तमाम विपक्ष इकट्ठे हों और विपक्ष इकट्ठा होकर bjp को हराए, मोदी जी की इस कुचक्र को तोड़े कि किस तरह से आज तमाम संवैधानिक संस्थाओं को उन्होंने अपने काबू में कर लिया है। ईडी हो, सीबीआई हो, इलेक्शन कमीशन हो, और बहुत बार तो न्यायालय पर भी इस तरह की छाप नजर आती है। कल का ही फैसला अगर देखें।